बिस्मिल्लाई रह्माने रहीम, असलाम अलेकुम, वेलकम बैक टो मैं चैनल फूट रॉक्स, अगर आपने भी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि आपको आने वाली लेटेस वीडियो का अपडेट मिल सके, आज मैं बनाने जा रही हूँ, होटन सार्ट सूप, तो होटन सार्ट सूप की रेसिपी आपके साथ शेयर करें, इसके लिए जो चीजें चाहिए, वो बॉइल्ट चिकन लिए है मैंने, सफेद मिच, काली मिच, हरी मिच, चिकन पौडर, अदर ग्लेसन जोए उसको कू थोड़ी सी बन को भी गाजर, एक से दो लीमु कराश जोए इसमें स्क्वीज करके डालेंगे, यहनी जोए वो तियार कर लिए, मतलब आपने चिकन को पानी डाल के, दो से पीन लीटर पानी डाल के आपने चिकन को बाल लेना थाकि यहनी जोए वो निकल आए, और चार से पान चमच आपको इसमें कान फ्लो चाहिए, दो से तीन टेवल स्पून के करीब इसमें आइल डाल देंगे, अब इसमें यह अद्रक लसन डाल देंगे, इसके साथ इसमें यह हरिमेच भी डाल देंगे, दो से तीन मिनट के लिए इसको सौते कर लेंगे, दो से तीन मिनट सौते करने के बार इसमें जो गाजर है, वो डाल देंगे, और बंगो भी डाल देंगे, एक से दो मिनट के लिए इनको फ्राय कर लेंगे, अब इसमें यह जो चिकन स्टॉक रेडी किया था, यानि के यहमी चिकन की, वो डाल देंगे, अब इन सबजियों को 5-6 मिनट के लिए पकने देंगे, 7-8 मिनट, अब इन सबजियों को 7-8 मिनट के लिए पकने देंगे, और इसमें एक लीमू जो है, उसके बीज में रहलक कर दिये थे, वो स्क्वीज करके डाल देंगे, 6-7 मिनट, सबजियों को ज़्यादा देर के लिए नहीं पकाना, अब इसमें यह चिकन डाल देंगे, 2 टेबल स्पून की करीब सिरका है, चिरी सॉस, सोया सॉस, काली मिर्ज, सफेद मिच, चिकन पाउडर, और नमक डालने में से, अब यह कॉन फ्लोर जो है, इसमें पानी डाल के इसका मिस्टर जो है, रेडी कर लेंगे, अब इसमें यह कॉन फ्लोर का मिक्स्टर रहा है, वा इस्ता इस्ता करके डालेंगे, जितनी थिक कंसिस्टेंसी आपको चाहिए होगी, उससे साफ से डालिएगा, एक दम से सारा नाट नाट पाउडर, अब इसमें यह जो अंडे की सफेदी थी, यह डाल लेंगे, और इसको दो से तीन मिनिट के लिए पका लेंगे, होटन सार सूप जो है, वो रेड़ी हो गया, अब इसको डिश आउट कर लेता है, यह साफ सोया सॉस है, सिरकाइस में हमने ग्रीन चिली जो है, मतलब सबस मी टाल दिये, और यह चिली सॉस है, रेस्टरंट में ऐसे ही सब होता है यह सूप, तो होटन सार सूप रेड़ी हो गया, आप भी विन्टर को इंचोई करें, इस रेसिपी को गढ़ भी ट्राय करें, में वीडियो को लाइक करें, में चैनल फूड रॉक्स को सब्सक्राइब करें, इसको जादा से जादा शेर क करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि आप को आने वाली लेटेस वीडियो का अपटेट मिल सकें, में चैनल को यूँ ही लाइक करते रहें, सब्सक्राइब करते रहें और मुझे ड्राव में याद रखें